इस बार सावन का महीना बड़ा ही खास रहने वाला है क्योंकि सावन की सुरूआ सोंबार के दिन तथा सरवार्थ सिद्धी योग में होगी इस बार पूरे 29 दिनों तक सिभ भक्त महादेप की आराधना कर अपनी मनोकामनाय फून कर सकते हैं जोतिस आचारे पंडित पंकज पाठक ने लोकल 18 को बताया कि इस बार सावन में नक्षत्र कई अज्भुत साईयोग बना रहा है जो सावन को बहुत खास और सुब बनाने वाला है ये साईयोग लगबग बहुतर बर्सवाद बन रहा है इस साईयोग में अगर विदी विदा करने के लिख लिए वगवान शंकत प्रसंड करने के लिए मैवना ही बहुत हैं कि और सैयोग लेकर के आ रहा है यह से जो और दोसरा महिने में 5 सोंबार पढ़ रहे हैं यह अद्वत यूग है 29 दिन का जह श्रावन का बहुना है अंचान के अनुसार बहुत कर साल बाद को जोतिसी संयोग बनने जा रहे हैं उनके हम यहां चर्टा करते हैं पहला श्रावन कौमबार माई-जुलाई के दिन हो रहा है इस दिन श्रावन नक्षत्र में सिद्धी योग, रीती योग वो सरवार्त सिद्धी योग पढ़ रहा है इस प्रकार की उत्तम योगों में श्रावन का माज प्रादम होने जादा है श्रावन का जो अंतिम तौमबार है, जो पांजबा तौमबार है, वा 19 अगत के दिन पढ़ने जादा है उस दिन भी श्रावन नक्षत्र में सिद्धी योग है तो यह श्रावन श्रावन नक्षत्र और सिद्धी योग में प्रादम हो रहा है और श्रावन नक्षत्र सिद्धी योग में ही इसका तमापन होगा तो ऐसा योग बहुत तर वर्फ माद बन रहा है कि एक ही नक्षत्र और एक ही योग में श्रावन प्रागम हो रहा है और उसका तमापन हो रहा है इसके साथ ही शिद्धी योग को ही आयुसमान योग का भी निर्मान हो रहा है। प्रधट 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 किशनान कराये। महामरप्तुंजे का जब और जो महामंत्र कहा गया है ओम नमस्यवाय तो महामंत्र का यदि अभी चावन के महिने में जब करते हैं नो निश्यती हमारे जीवन में सुख चांती सम्रप्ती की जाबती होती है फोलेनाथ प्रसन होंगे और आपकी सभी मनों कामनाओं को पूल कर पूल कर दो काराली